हेलो आपके लिए लेके आए हूँ एक स्किन वाइटनिंग से रिलेटेड वीडियो जो कि आपके लिए बहुत ही वेनिफिशल हो सकती है तो आज में आपके लिए लेके आए हूँ कि आप घर में अवेलेवल चीजों से किस तरह से अपनी स्किन को हैल्दी और नरिश कर सकते ह तो आज मैं आपको बताऊंगी दूद के फाइदे कच्चा दूद लेना है आपको और इस दूद में कुछ एक ऐसी चीज़े मिलानी है जिसे आप मिला लोगे तो आपकी स्किन पे बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा इसको आपको ओवर नाइट अपने फेस पे लगाना है तो आपने एक बार अपनी स्किन पर दूद का स्तेमाल कर लिया तो फिर आप मार्केट के ब्यूटी प्रोडक्ट का स्तेमाल करना यकिनन भूल जाएंगे इसलिए आज हम आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेके आए हैं जिससे आप दूद को अपनी स्किन पे लगाएंगे तो आपको रात और रात अपनी स्किन में फरक नजर आएगा आप रात और रात आपकी स्किन मुलायम खुबसूरत और गोरी हो जाएगी तो बस आपको क्या करना है कि आपको दूद के अंदर कुछ चीजों को मिलाना है और उसके बाद आपको अपनी स्किन पे अपलाई करना ह है तो चलिए वीडियो कर लेते हैं क्या के चीज़े हमें मिला नहीं है व इस रिदीन के लिए कच्चा दूद सब्सक्राइब में तीन से चार चबश कच्चा दूद ले रही हूं कच्चा दूद हमारी सकिन के लिए बहुत अच्छा होता है जब ही आप स्तेमाल करें सकिन के लिए कच्चा दूद यह तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जैनी की एक चम यह मेरे पास ऐलो-वेरा जयल है इसे बीप 야प अरवीराली ऐसे भी आपढ़ारेल लिए सकते हैं यहां पेट एक चम्मच अलोवेर्ण हमने ले लिया है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे घायर इसे इतनी अच्छी तरह से मिक्स करना हो इप दूद में बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो हमने यहां पर इसमें अलोवेरा जेल मिक्स के लिया है इसके साथ ही हमें चाहिए तीसरी चीज जो की है गुलाब जल तो मेरे पास टावर का गुलाब जल है तो वह में यहां पर एक चमश ले रहे हूं कुलाब जल हमारी स्किन के लिए एक टोनर का काम करता है यह हमारी स्किन के पिएस बैलेंस को मिंटेन रखता है तो यहां पर हमने एक शमश कुलाब जल लिया है और अलोवेरा जेल हमने इसमें डाला है अलोवेरा जेल के फायदे तो आप सब भी जानते हैं अलोवेरा में बह बहुत अच्छी तरह से मिक्स के लिए हैं और अब आपको लेना है एक कॉटन और कॉटन की हेल्प से आप इसे अपने फेस पे नेक पे हाथों पे एपलाई कर सकते हैं कॉटन की हेल्प से लगाएंगे बहुत ही आसानी से यह लग जाएगा स्किन के उपर और उसके बाद आपकी स्किन बहुत ही नरिश हो जाएगी बहुत ही खुबसूरत मुलायम और शाइनी हो जाएगी लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे आदे घंटे में भी लगा के वाश कर सकते हैं यह देखिए मैं आपको पांस मिनट के बाद का फरक दिखा रही नजर कर पा रहे हैं मेरे हाथ पे मेरा हाथ पहले से काफी चमकदार हो गया है तो इसी तरह से आप इसे फेस पे लगा सकते हैं यह हर टाइप की स्किन के लिए सूटेवल है हर कोई से इसे अपनी स्किन पे लगा सकता है तो इसके कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है आप इ अपनी स्किन पर ट्राइ कर सकते हैं और वीडियो शी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलती हो नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो